आज जिस निबंध को हम पढ़ने जा रहे हैं वह एक महत्वपूर्ण विषय है, भारतीय समाज में नारी का स्थान। इसे एक छात्र ने लिखा है और इसका वाचन मैं Alpana Verma कर रही हूँ। निबंध की प्रस्तावना। स्त्री और पुरुष एक रथ के दो पहियों के समान हैं। जिस प्रकार तार के बिना वीणा एवं धुरी के बिना रथ महत्वहीन होता है, ठीक उसी प्रकार नारी के बिना पुरुष जीवन अधूरा होता है। नारी सृजन रचना की पूर्णता है। नारी में माता, बहन, दादी, नानी, प्रेयसी आदि जैसे अनेक रूप होते हैं। सम परिस्थितियों में वह देवी है तो विषम परिस्थितियों में दुर्गा भवानी बन जाती है। नारी और पुरुष सृष्टि चक्र में एक दूसरे के पूरक हैं। जयशंकर प्रसाद ने कामायनी के लज्जा सर्ग में यह बात कही थी, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पगतल में, पीयूष स्रोत बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। प्राचीन काल में भारतीय नारी, प्राचीन काल में नारियों के लिए कोई भी स्थान वर्जित नहीं था। वे युद्ध भूमि में भी पुरुषों के समान रण कौशल दिखलाया करती थी। कैकई इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है, जिन्होंने युद्ध भूमि में राजा दशरथ को सहयोग दिया था। इसके अलावा सीता, अनुसुईया, सुलोचना आदि आदर्श नारियों ने नारी जगत को एक नवीन दिशा प्रदान की। महान विदुषियों में आपने गार्गी का नाम तो सुना ही होगा। मध्यकाल में आकर नारियों की सामाजिक दशा अत्यंत दयनीय हो गई। विदेशी आक्रमणकारियों के हमले और उनका भारत के स्थानों पर कब्जा करना, इन सब ने भारतीय संस्कृति पर बहुत प्रभाव डाला और उस काल के शासकों की जो काम लोलुप निगाहें थीं, उनसे नारी को बचाने के लिए पर्दा प्रथा लागू हुई। इस काल में नारियों को चार दीवारी तक सीमित कर दिया गया। इस तरह मध्यकाल में आकर शक्ति स्वरूपा नारी अबला बनकर रह गई। गुप्त जी ने कुछ पंक्तियां लिखी थीं जो इस काल की नारी के लिए बहुत ही सटीक मालूम पड़ती हैं। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। भक्तिकाल एवं रीतिकाल में नारी जनजीवन के लिए उपेक्षित हो गई, इतनी उपेक्षित हो गई कि विद्वान कवि कबीरदास, संत कबीरदास ने उन्हें महाविकार एवं नागिन तक कहकर उनकी घोर निंदा की। महाकवि तुलसीदास ने भी नारियों के प्रति सहानुभूति नहीं दिखाई है। उन्होंने लिखा है, ढोल गंवार शूद्र पशु नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी।
रीतिकाल में जो कवि हैं, उन्होंने नारी को भोग विलास की वस्तु बना डाला। इस काल के कवियों ने नारी के नख से शिख तक का वर्णन कैसे किया है, उनकी रचनाओं में अगर हम पढ़ेंगे तो इसका ज्ञान होता है। श्रृंगार रस के कवि बिहारी ने लिखा है, जीने पट में झुलमी झलकती ओप अपार, सुरतरु की मनु सिंधु में लसती सब पल्लव डार। उसके बाद के समय में हम भारतीय नारी का दुर्गा रूप देखते हैं, जहाँ वह विदेशी आक्रमणकारियों से लड़ते हुए शहीद होती है, अपने देश को गुलामी की बेड़ियों से आज़ाद कराने के लिए आगे आती है। ऐसी कई वीरांगनाओं के नाम आप इतिहास में पढ़ सकते हैं। महारानी लक्ष्मीबाई उनमें से एक हैं, जिन्होंने अपने त्याग और साहस का परिचय देकर भारत का गौरव बढ़ाया। सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेज़ों के दांत खट्टे कर दिए थे, जिसे इतिहास कभी भुला नहीं सकता है। सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा, चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदे ले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। आधुनिक काल में बंगाल के राजा राम मोहन राय और उत्तर भारत के दयानंद सरस्वती ने नारी को पुरुषों के अत्याचार से मुक्त कराने के लिए क्रांति का बिगुल बजाया। कवि पंत ने नारी की तीव्र स्वर में स्वतंत्रता की मांग की। मुक्त करो नारी को मानव, चिरबंदिनी नारी को, युग युग की निर्ममकार से जननी सखी प्यारी को। उपसंहार, आज नारी की स्थिति पहले से बहुत अधिक बेहतर है। आज भारत के प्रगति के हर क्षेत्र में नारियां पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ रही हैं। एक तरफ हमारी बेटियां ओलंपिक में गोल्ड मेडल, स्वर्ण पदक जीत कर आ रही हैं, तो दूसरी तरफ हमारे समाज के कुछ असामाजिक तत्व उनके विकास में बाधा बने हुए हैं। शासन हमारे लिए बहुत कुछ कर रहा है, परंतु हमें भी शासन के साथ मिलकर नारी शक्ति को बढ़ाने के लिए इन बुरे तत्वों को जड़ से काट फेंकना है, जड़ से उखाड़ फेंकना है। भारत देश जिसमें नारी को देवी के रूप में पूजा जाता है, उसमें नारी को पहले जैसा सम्मान वापस दिलाना है और इस कहावत को चरितार्थ करना है, यत्र नारस्ते पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। तो यह था निबंध भारतीय समाज में नारी का स्थान। एक अच्छे निबंध का उदाहरण है यह भी, क्योंकि भाषा सरल सहज है और बहुत ही अच्छी तरह से विचारों को व्यवस्थित करके सुगठित रूप में लिखा गया है। साथ ही साथ इसमें उक्तियों का प्रयोग भी सुरुचिपूर्ण ढंग से किया गया है। आशा है यह प्रयास आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।